Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. Physics देख रहे हैं और जो टॉपिक आज देखेंगे वो है लेज़र। आज हम लोग समझेंगे कि लेज़र क्या है। जैसा कि आप टॉपिक देख रहे हैं, कुछ आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक युक्तियां, सम मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस। इसके पहले हम लोगों ने लेज़र के पहले जो है हमने जो टॉपिक देखा वो रडार था, और रडार के पहले टेलीविज़न देखा। आज देखेंगे लेज़र क्या है और लेज़र को समझेंगे। तो लेज़र जो है ये एक शॉर्ट फॉर्म है, तो इस लेज़र का फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है light amplification by stimulated emission of radiation. ये जो है इस लेज़र का फुल फॉर्म है, है ना, light amplification by stimulated emission of radiation, यह लेज़र का फुल फॉर्म है। कई बार ऑब्जेक्टिव में देता है कि लेज़र का फुल फॉर्म निम्नलिखित में से कौन सा है। चूंकि ये लेंदी है इसलिए थोड़ा सा याद रखना आदमी को ये रहता है, इसलिए ये पूछा भी जाता है एग्जाम में, लेकिन आप पाँच छह बार पढ़िएगा तो याद हो जाएगा। Light amplification by stimulated emission of radiation, ये लेज़र हो गया। इसका अर्थ हुआ कि विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन से प्रकाश परिवर्धन। विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन से प्रकाश परिवर्धन का अर्थ क्या हुआ, है ना। विकिरण, सबसे पहले हम समझेंगे कि विकिरण का अर्थ क्या है। अगर light amplification by stimulated emission of radiation का अर्थ है विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन से प्रकाश परिवर्धन, तो हम यह जानना चाहेंगे कि विकिरण का अर्थ क्या होता है। तो देखिए, विकिरण का अर्थ होता है फैलना, छितराना या किरणों का एकीकरण। तो विकिरण क्या है? एक किरणों का एकीकरण है। तो विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन से, जो विकिरण है उससे, उसके प्रेरित उत्सर्जन से प्रकाश परिवर्धन। अब ये परिवर्धन जो है, परिवर्धन शब्द का अर्थ क्या होता है? तो परिवर्धन का अर्थ होता है विस्तार, है ना, या बढ़ाने की प्रक्रिया, बढ़ाने की क्रिया का भाव। अगर किसी चीज की बढ़ने की प्रक्रिया का भाव है, बढ़ने की क्रिया का भाव है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं कि वो परिवर्धित हो रहा है, वह बढ़ रहा है, जो अब उसकी साइज है, जो उसका आकार है, उससे क्या हो रहा है, वो बढ़ते जा रहा है, तो वो परिवर्धित होता जा रहा है। तो यहां पर जो है विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन से प्रकाश परिवर्धन, मतलब यह जो विकिरण है इससे प्रेरित उत्सर्जन से जो प्रकाश का बढ़ना है या प्रकाश का अपने आकार से बड़ा होना है, वह परिवर्धन है। अर्थात प्रकाश तरंगों पर, है ना, प्रकाश तरंगों पर आधारित लेजर एक ऐसी युक्ति है जिसमें विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा, विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा एक वर्णी प्रकाश, है ना, एक वर्णी प्रकाश प्राप्त किया जाता है। एक वर्णी प्रकाश प्राप्त किया जाता है का मतलब क्या हुआ? ये जो एक वर्णी है, एक वर्णी प्रकाश को हम लोग क्या बोलते हैं? मोनोक्रोमैटिक। क्या कहा जाता है? मोनोक्रोमैटिक। और मोनोक्रोमैटिक का मतलब क्या हुआ? एक वर्णी प्रकाश, मतलब एक वर्ण का प्रकाश, जिसमें विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा, जिसमें विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा एक वर्णी प्रकाश प्राप्त किया जाता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको लेज़र बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो लेज़र कहते हैं। तो यहां तक में आपने लेज़र का परिभाषा समझा कि लेज़र क्या है। तो लेज़र जिसमें विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा, विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा एक वर्णी प्रकाश या मोनोक्रोमेटिक प्रकाश प्राप्त होता है, प्राप्त किया जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, लेज़र कहते हैं। ठीक है, अब देखिए लेज़र तरंगों की जो आवृत्ति होती है वह समान होती है। तो आगे बढ़ते हैं, लेज़र तरंगों की आवृत्ति, लेज़र तरंगों की आवृत्ति की आवृत्ति क्या होती है, तो लेज़र तरंगों की जो फ्रीक्वेंसी है वह समान होती है, मतलब बराबर होती है। लेज़र तरंगों की आवृत्ति समान होती है, ठीक है, समान होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि लेज़र तरंगों की आवृत्ति क्या होती है, तो लेज़र तरंगों की जो फ्रीक्वेंसी है, जो आवृत्ति है, वह क्या होती है, समान होती है। ठीक है ना, समान होती है। तथा इसके विभिन्न तरंगों की कला भी स्थिर होती है। विभिन्न तरंग की कला क्या होती है, स्थिर रहती है। लेज़र के विभिन्न तरंगों की कला है ना, विभिन्न तरंगों की कला जिसको आप फेज बोलते हैं ना, विभिन्न तरंगों की कला या फेज है ना, विभिन्न तरंगों की कला या फेज जो है, है ना, वह भी क्या होती है, स्थिर होती है। कला भी स्थिर होती है, मतलब विभिन्न तरंग रहेगा लेकिन उसकी फेज क्या होती है, तो कला भी स्थिर होती है, है ना, स्थिर होती है। तो ये याद रखिएगा, विभिन्न तरंगों की कला या फेज जो होती है वह लेज़र की क्या होती है, स्थिर होती है। इसके मूलभूत सिद्धांत की चर्चा सर्वप्रथम सन 1917 में, कब, सर्व 1917 में सबसे पहले जो है सन 1917 में आइंस्टीन द्वारा की गई थी। आइंस्टीन साहब द्वारा जो है इसकी ये की गई थी, आइंस्टीन द्वारा इसकी सर्वप्रथम जो है मूलभूत सिद्धांत की चर्चा, मूलभूत सिद्धांत की चर्चा। तो अगर पूछा जाए कि लेज़र के मूलभूत सिद्धांत की चर्चा सबसे पहले किसने की, लेज़र के मूलभूत सिद्धांत की चर्चा सर्वप्रथम किसने की, तो लेज़र के मूलभूत सिद्धांत की चर्चा सबसे पहले 1917 में किसने की, आइंस्टीन आइंस्टीन साहब ने की। किसने की, आइंस्टीन ने। ये तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि लेज़र के मूलभूत सिद्धांत की चर्चा सबसे पहले किसने की, आइंस्टीन ने की। और कब की, तो 1917 में, 1970 में की। ठीक है, लेकिन वास्तव में जो लेज़र की खोज है वह किसने की, है ना, वास्तव में लेज़र की खोज है ना, लेकिन वास्तव में लेज़र की खोज जो है 1960 में, वास्तव में जो खोज है 1960 में, 1960 ईस्वी में अमेरिकी के, अमेरिका के 1960 में है ना, अमेरिका के, अमेरिका के हेजेज अनुसंधान प्रयोगशाला, हेजेज, हेजेज अनुसंधान प्रयोगशाला है ना, हेजेज अनुसंधान प्रयोगशाला, है ना, लेबोरेटरी है, अनुसंधान प्रयोगशाला में थियोडोर एच मेमन द्वारा की गई। प्रयोगशाला में जो व्यक्ति का नाम है वो क्या है, तो Theodore H Maiman, Theodore H Maiman, है ना, थियोडोर एच मेमन, ये जो है इनका नाम है। इन्होंने सबसे पहले इसकी ओरिजिनल में, वास्तविक में अगर लेजर की खोज किसने की, वास्तव में अगर बात किया जाएगा कि लेजर की खोज किसने की, तो यह खोज है 1960 ईस्वी में अमेरिका के हेजेज अनुसंधान में, अमेरिका के हेजेज अनुसंधान प्रयोगशाला में, अमेरिका के हेजेज अनुसंधान प्रयोगशाला में थियोडोर, ये थियोडोर है, Theodore H Maiman, Theodore H Maiman साहब के द्वारा जो है लेजर किरणों की खोज, है ना, वास्तव में लेजर की खोज 1960 में अमेरिका के हेजेज अनुसंधान प्रयोगशाला में थियोडोर एच मेमन ने किया था। और मूल रूप से लेजर में जो है मानिक क्रिस्टल का उपयोग होता है। किसका उपयोग होता है? मानिक क्रिस्टल का। मूल रूप से, या कह सकते हैं मूल रूप से, मूल रूप से लेजर में, है ना, मूल रूप से, मूल रूप में या मूल रूप से लेजर में, मूल रूप से लेजर में मानिक क्रिस्टल, मानिक क्रिस्टल, इस मानिक क्रिस्टल को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, है ना, यह है आपका रूबी क्रिस्टल, रूबी क्रिस्टल, है ना, रूबी क्रिस्टल जो है इसका उपयोग होता था, रूबी क्रिस्टल का उपयोग होता था, उपयोग होता था किसमें, तो यह जो है मूल रूप से रूबी क्रिस्टल का उपयोग होता था। तो यह किसमें होता था, मानिक क्रिस्टल का, ये जो है आपका लेजर में। तो यह भी ऑब्जेक्टिव प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है कि मूल रूप से लेजर में, है ना, मूल रूप से लेजर में किसका उपयोग होता था, तो मूल रूप से लेजर में जो है आपका मानिक क्रिस्टल, ये जो मानिक क्रिस्टल है इसी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रूबी क्रिस्टल, है ना, ये रूबी क्रिस्टल का उपयोग होता था। तो ये बात जानिएगा कि लेजर में मूल रूप से रूबी क्रिस्टल या जिसको मानिक क्रिस्टल बोलते हैं इसका उपयोग हुआ करता था, होता था। लेकिन वर्तमान समय में विभिन्न प्रकार के लेजर विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से निर्मित होने लगे हैं, है ना। लेकिन वर्तमान समय में अगर आज की बात करें, है ना, वर्तमान समय में, वर्तमान समय में विभिन्न प्रकार के लेजर, विभिन्न प्रकार के लेजर में, है ना, विभिन्न प्रकार के लेजर प्रकार के लेज़र कोमा <clears throat> विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से, विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से, विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से, विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से निर्मित होने लगी है, धात्विक पदार्थों से निर्मित होने लगी है। मतलब क्या है कि पहले जो है मैक्सिमम आपका रूबी क्रिस्टल का ही इस्तेमाल होता था लेजर बनाने में, है ना। मैक्सिमम किसका होता था? रूबी क्रिस्टल, या जिसको मानिक क्रिस्टल बोलते हैं, इसी का प्रयोग लेजर में होता था। लेकिन वर्तमान समय में जो है विभिन्न प्रकार के लेजर विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से, अलग-अलग प्रकार, पदार्थ, प्रकार के धात्विक पदार्थों से निर्मित होने लगे हैं। मतलब वह जो है अलग-अलग तरह के धात्विक पदार्थ से निर्मित होने लगा है। सिर्फ रूबी क्रिस्टल पर डिपेंडेंसी जो थी वो खत्म हो गई और साथ ही साथ जो अब लेजर बनता है उसमें विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों का जो है निर्मित, विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से निर्मित होने लगे हैं। जो वर्तमान समय में विभिन्न प्रकार के लेजर बन रहे हैं उसमें विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों का जो है निर्म-, उसमें उसके द्वारा निर्मित वह हो रहा है। लेकिन पहले जो एक समय था लेजर का, उसमें क्या है कि मानिक क्रिस्टल या जो रूबी क्रिस्टल है इसी का ही उपयोग होता था, इसी के उपयोग से जो है वो बनाया जाता था लेजर। लेकिन अब जो है विभिन्न प्रकार के लेजर में विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से वह जो है निर्मित होने लगी है। तो मित्र आज हमने देखा लेजर क्या है, लेजर किसको बोलते हैं, ठीक है ना। लेजर विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन से प्रकाश परिवर्धन, ठीक है ना, अर्थात प्रकाश तरंगों पर, प्रकाश तरंगों पर आधारित लेजर एक ऐसी युक्ति है जिसमें जिसमें विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा एक वर्णी प्रकाश प्राप्त किया जाता है। ये डेफिनेशन याद रखिएगा, जिसमें विकिरण के प्रेरित उत्सर्जन द्वारा एक वर्णी प्रकाश या मोनोक्रोमेटिक प्रकाश प्राप्त किया जा, किया जाता है। लेजर तरंगों की आवृत्ति समान होती है, विभिन्न तरंगों की कला भी स्थिर होती है। अलग-अलग तरंगों की जो कला है, है ना, विभिन्न तरंगों की जो फेज होती है वह भी स्थिर होती है, फेज भी स्थिर है और जो फ्रीक्वेंसी है वह भी समान होती है। 1917 में सबसे पहले आइंस्टीन द्वारा इसके मूल सिद्धांत पर चर्चा की गई। लेजर के मूल सिद्धांत पर चर्चा किसके द्वारा की गई? तो 1917 में आइंस्टीन साहब के द्वारा की गई। लेकिन वास्तव में लेजर की खोज 1960 में अमेरिका के हेजेज अनुसंधान प्रयोगशाला में थियोडोर एच मेमन ने, थियोडोर एच मेमन ने किया। मूल रूप से लेजर में मानिक के क्रिस्टल का उपयोग होता था, लेकिन वर्तमान समय में विभिन्न प्रकार के लेजर विभिन्न प्रकार के धात्विक पदार्थों से निर्मित होने लगी है। तो मित्र आज हमने लेजर देखा, अगली वीडियो आएगी जिसमें हम लेजर के गुण को देखेंगे, लेजर की प्रॉपर्टीज क्या-क्या है उसको हम लोग अगली वीडियो में देखेंगे। ठीक है, यहीं वीडियो को एंड करते हैं। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।